Ranawat Diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ, वर्तमान में कोरोना महामारी का प्रकोप चल रहा है और पूरा विश्व इससे त्रास्त है, जिसमें एक सवाल ये उठता है कि कोरोना की वैक्सीन जो जिन लोगों ने लगाई है उन्हें वापस कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। तो फिर काफ़ी लोगों के दिमाग में ये सवाल उठता है कि जिन लोगों ने इंजेक्शन नहीं लगवाया है या वैक्सीन नहीं ली है तो उन लोगों को भी पॉजिटिव हो रहा है और जिन्होंने इंजेक्शन लगवाए हैं वो भी पॉजिटिव हो रहे हैं, तो बेहतर है कि हम इंजेक्शन ना लगाएं। पर ये गलती आप ना करें। ये आपको पूर्ण ज्ञान नहीं है कि वो जो इंजेक्शन लगाने के बाद में कोरोना आया है उसने कितना हमला करने की क्षमताएं हैं, वो आपको कितना परेशान कर सकता है, वो आपको पता नहीं है। और जिन्होंने इंजेक्शन नहीं लगवाए और उन्हें जो दिक्कत है वो बड़ी गंभीर है, वो आपको परेशान कर सकती है, परिवार को परेशान कर सकती है। तो ये भ्रम में मत रहिए आप। इसमें स्पष्टीकरण मैं ये दूं उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं डॉक्टर विनाश सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूं जयपुर की एक महिला डॉक्टर जो दो बार के जो इंजेक्शन है लेने के बाद में भी पॉजिटिव पाई गई, पर उनका क्या कहना है, वो कैसे ठीक हुई, जो आज दैनिक भास्कर में छपी न्यूज़ है उसको मैं बता रहा हूँ। वैक्सीन ज़रूरी है। जयपुर में महिला चिकित्सालय के डॉक्टर से जानिए क्यों। दोनों डोज लेने के बाद भी संक्रमित हुई डॉक्टर बोली, टीके से इंजेक्शन लंग तक नहीं पहुंचा। अर्पित शर्मा जयपुर से लिखा है, वैक्सीन लगाने के बाद भी तो कोरोना हो रहा है, फिर क्यों लगवाएं? ये खबर इसी सवाल का जवाब है। जयपुर के महिला चिकित्सालय की जू, जूनियर स्पेशलिस्ट डॉक्टर वंदना गर्ग दोनों डोज लेने के बाद संक्रमित हो गई। वे बताती है कि वैक्सीन लगाने का सबसे बड़ा फायदा ये हुआ है कि इन्फेक्शन लंग्स तक नहीं पहुंचा। महिला चिकित्सालय में इसी महीने तीन डॉक्टर सहित आठ का स्टाफ पॉजिटिव हो चुका है। इस केस का सबक डरना नहीं पर बचना है। मैंने वैक्सीन की पहली डोज 16 फरवरी और दूसरी 18 मार्च को लगवाई थी। 15 अप्रैल को मुझे हल्के लक्षण आए, मेरा गला खराब हुआ और बॉडी में हल्का दर्द हुआ। मैंने जांच करवाई तो पॉजिटिव आई। वैक्सीन लगी होने की वजह से मुझे इससे भारी लक्षण नहीं हुए और ना ही मेरे लंग्स में इन्फेक्शन हुआ। हम हॉस्पिटल में हमेशा पीपीई किट पहन के ड्यूटी करते थे, न जाने कब कोरोना संक्रमण की चपेट में आ गए।
मैं घबराई बिल्कुल नहीं, क्योंकि मुझे वैक्सीन पर भरोसा था। Doctor Vandana Garg, junior specialist, महिला चिकित्सालय। अर्थात ये आपका एक सुरक्षा कवच है, ये आप भूल कतई नहीं करें। कई जगह आपने देखा होगा कि लाशों की ढेर हो रहे हैं और जिनके घर में दिक्कत है, जिनके घर में लोग मरे हैं, वो लोग चिंतित हैं, जो स्वस्थ हैं वो चिंता नहीं करते हैं। पर आपको लापरवाह नहीं होना है, सावधानी रखनी है और वैक्सीन ज़रूर आप इंजेक्शन लगवाएं, जिससे आपको आपका लंग्स ख़राब नहीं होगा, आपका फेफड़ा ख़राब नहीं होगा, श्वसन तंत्र अच्छा रहेगा, तो आप अच्छे से रह सकेंगे, आपका परिवार अच्छे से रह सकेगा। कोई सार्थक टिप्पणी करेंगे, सार्थक टिप्पणी का जवाब दूंगा। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।